अपने देश वाशा आगोत हो जाना है कोली स्टड़ी कॉर्णनर है और आज हम यहाँ पे सीखेंगे कि एक सब्जी विक्रिता के साथ कोई कैसे बात करता है जो ग्रहक जाता है सब्जी लेने वो कैसे बात करता है आज हमें आपने देश शेकाबो कि कोनो शोब्जी वाला तो सब्जी वाले से सब्जी खरी नाम को जानना पड़ेगा तो सब्जी वाले सब्जी खरीए के नाम जो कि बहुत कॉमन सब्जी है ठीक है उसके बाद हम कन्वर्सेशन आप लोगको बताएंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं बट ओ यह बिफोर स्टार्टिंग एक पर subscribe my channel that is for his study corner तो चलिए शुरू करते हैं शुरू करा जा तो सबसे पहले जो सबजियों का राजा है उसी का नाम लेते हैं वो है आलू आलू को बंगला में भी आलू ही बोलते हैं ठीक है? आलू उसके बाद प्याज प्याज को बंगला में बोलते हैं प्याज यापर मैंने लिखा हैं प्याज न आप लोग नाख से बोलेंगे इसको प्याज लहसुन को बंगला में बोलते हैं रोशुन अद्रक आदा अद्रक को बोलते हैं आदा बैंगल बेगून क्योंकि हसी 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 में हम लोग ये भी करते हैं इसको बेगुन इसलिए बोला जाता है क्याकि उसमें कोई गुन नहीं होता है ठीक है ब्यागन को बोलते हैं बेगुन तामाटर टॉमेटो टॉमेटो ठीक है देन पालक पालक को बोलते हैं पालोंग शाक यह देखिए पालोंग गह यहाँ पर नहीं बोलना है पालोंग शाक भिंडी, भिंडी को बोलते हैं, भिंडी, ध्यारोज भी बोलते हैं, लेकिन जो common conversation होता है, जो आम बातचीत के भाशना हैं, भिंडी ही बोलते हैं, उसको फिर ध्यारोज बहुत कम बोलते हैं, भिंडी, करेला, करेला को बंगला में बोलते हैं, कौरोला, करो ला, छीमी, छीमी को बोलते हैं कराई शुटी, सेम को बोलते हैं छीम, मेथी, मेथी शाक, धनिया, धनिया को बोलते हैं बंगलाने, धोने पाता, धोने पाता, हरी मिर्च, काचा लॉंका, नीबु, लेबु, यहाँ पे गोभी मतलब कॉली फ्लावर को बोलते हैं फूल कोपी, बंद गोभी जिसे इंगलिश में कैबेज बोलते हैं उसको बोलते हैं बंगलाने बाधा कोपी, बाधा कोपी, लॉकी, लॉकी को बोलते हैं लाव, लाव, कटहल, कटहल को बोलते हैं एचोड, एचोड, नाक से बोलना है, एचोड, कोहडा, इसे हिंदी में कद्दू भी बोलते हैं, उसको बोलते हैं बंगला में कुम्डो, कुम्डो, चलिए आप हम लोग सीखते हैं कन्वर्सेशन, त अलो कैसे दिये, सबजी बीस रुपे कीलो पुरी टाका कीलो पूरी टका किलो यहाँ पे मैंने शब्दों में इसलिए लिखा है क्योंकि आप लोको शब्दों में ही बोलेंगे ठीक है तो इसलिए मैंने शब्द में यहाँ पे लिख दिया है पुरी चाका किलो, ग्राहक, और प्याँच, और प्याँच, और प्याँच ग्राहक, एक किलो प्याँच और दो किलो आलू तल दो, एक किलो प्याँच और दू किलो आलू ओजन करो, तल दो मतलाक ओजन करो, तल ने को बोलते हैं ओजन करा, एक किलो प्याँच आर दू किलो आलू ओजौन कोरों ग्रहाक उसके उदब फिर से बोहता है और ये बंदॉभी कैसे दिये और और ये predicted जोभी कैसे दिये कोतो कोरे कैसे दिये का मतलब भी या प्राइस पूछ रहे इसलिए बंगला में काते हैं कोतो कोरे कितने का या कैसे दिये आर एई बाधा कोफी कोतो कोरे विक्रेता और कुछ बेन्या आर केचू दादा आर केचू दादा ग्राह क्या ले सब तो इतना महंगा है की नेवो क्या को बोलेंगे की ले नेवो की नेवो क्या ले की नेवो सब तो इतना महंगा है सब तो एतो दाम सब तो यह सेम वर्ण है इतना एतो महंगा है दाम की नेवो सब तो एतो दाम विक्रेता, क्या करे में या, की कोरी दादा, की कोरी दादा, विक्रेता हम भी खरित कर ही ला रहे हैं, आमियो की नहीं आंची, हम भी आमियो खरित कर की नहीं, खरित कर ही, खरित कर ही के लिए एक शब्द है की नहीं ला रहे हैं आंची आमियो किने आंची द्राहत चलो कितना हुआ बताओ चलो कोतो होलो बोलो कितना हुआ कोतो होलो बताओ बोलो चलो कोतो होलो बोलो विक्रेता 110 रुपे विए आप 100 दे दीजिए ऐसे ही बोलते हैं सबजी भीक्रेद आप खुदी बढ़ाते हैं फिर पांच रुपया कम करते हैं आप हम कम करते हैं 110 रुपय हुए आप 100 दे दीजिए 110 टाका होये छे आपनी 112 दिये दिन 110 या पिचली हदंत लगा देते हैं 110 टाका होये छे आपनी 110 टाका 1111 ग्रहात धन्या डाल देना धन्या को बोलते हैं धोने पाता डाल देना दिये दियो धोने पाता दिये दियो विक्रेता दे दिये हैं दिये दिये ची दे दिये हैं दिये दिये ची दिये दिये ची तो फ्रेंड्स ये था conversation between vegetable seller and customer ये था बातचीत आई होब आप लोग सीखे होंगे अच्छा लगा होगा लाइक जरूर कीजिएगा कॉमेंट करना बिलकूल नहीं भूलिएगा कॉमेंट जरूर से कीजिएगा हम आप लोग के कॉमेंट का हम इंतजार करते हैं कॉमेंट जरूर कीजिएगा चली मिलते हैं नेक्स वीडियो पर कुछ और सीखते हैं नया सीखते हैं तब तक के लिए बाई